नमस्कार, kitchen ki ABCD में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बनाएँगे गुड़ गच्चक, गुड़ और मूंगफली वाली गच्चक। इसे चिक्की, पट्टी हर जगह अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो हम बनाएँगे गुड़ गच्चक। हमें सबसे पहले चाहिए मूंगफली। मूंगफली में हमने यहाँ पे मूंगफली ली है जिसे अच्छे से रोस्ट कर लिया है पहले। मीन्स इसे हल्का सा भून लें। अगर आप कच्ची मूंगफली यूज़ कर रहे हैं तो इसे माइक्रो या कढ़ाई में आप हल्का सा पहले भून लें। तो उसी के साथ हम यहाँ पे लेंगे गुड़। मैंने यहाँ पे एक पाव ढाई सौ ग्राम गुड़ लिया है जिसे मैं नाइफ से कट कर लूँगी। तो अगर आपका गुड़ जो है वो हल्का सा हार्ड है और नाइफ से कट नहीं हो रहा है इसलिए तो आप उसे मोटर पेस्टल का जो पेस्टल होता है उससे भी आप इसे हल्का हल्का सा तोड़ सकते हैं। तो उसके बाद अगर हम इस तरह से इसे तोड़ लेंगे या काट लेंगे तो इसे मेल्ट करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी। तो देखिए पूरा गुड़ जो है वो मैंने अच्छे से काट के रख लिया है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच घी। मैंने यहाँ पे काव घी का यूज़ किया। आप इसकी जगह इसमें वनस्पति घी या रिफाइंड ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। तो इसे हम इस तरह से कढ़ाई में अच्छे से फैला लेंगे, जिससे जब हम गुड़ डालेंगे वो नीचे नहीं चिपकेगा। देखिए इस तरह से मैंने जो घी है उसे अच्छे से कढ़ाई में फैला लिया है। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। ये देखिए एक कप गुड़ है। आप जितना गुड़ लेंगे उतनी ही आपको मूंगफली भी लेनी है। मतलब एक कप मैंने यहाँ पे गुड़ लिया तो एक कप ही हम यहाँ पे मूंगफली का यूज़ भी करेंगे। अब हम इसे अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम में इस तरह से तोड़ते हुए हल्का हल्का से इसे मेल्ट करेंगे। गैस की फ्लेम जो है उसे लो टू मीडियम रखें। अगर आप इसे आंच जो है तेज फुल फ्लेम में अगर आप इसे करोगे मेल्ट तो गुड़ में जो है वो स्मेल भी आ जाएगी और ये बहुत ही जल्दी कड़वा भी हो जाएगा। अगर ये हल्का सा भी नीचे लग जाएगा, ये हल्का सा भी ओवर कुक हो जाएगा तो गुड़ बहुत जल्दी कड़वा हो जाता है, जिस कारण जो चिक्की है वो भी कड़वी बनेगी। और अगर गुड़ जो है वो हल्का सा कच्चा रह जाएगा तो चिक्की दांतों में चिपकेगी। इसलिए जब आप गुड़ को मेल्ट करें तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम में इस तरह से मेल्ट करें चलाते हुए, ताकि ये नीचे भी ना लगे और ये अच्छे से कुक भी हो जाए। इसी ट्रिक से अगर आप चिक्की बनाएँगे तो आपकी चिक्की जो है वो एकदम से क्रिस्पी बन के तैयार होगी और वो दांतों में भी नहीं चिपकेगी। तो देखिए गुड़ जो है इस तरह से मेल्ट करते हुए हमें पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे इस तरह से ठंडा पानी लेंगे और हल्का सा जो गुड़ है इसके अंदर इस तरह से डाल देंगे। अब हम इसे चेक करेंगे। गुड़ को हल्का सा ठंडा होने देंगे पानी में, उसके बाद हम इसे अब चेक करेंगे। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है। अभी देखिए हम इसे चेक करेंगे। तो इस समय ये देखिए इस तरह से, जिस तरह से कोई टॉफ़ी होती है उस तरह से गुड़ इस कंसिस्टेंसी में आ चुका है। तो देखिए इस तरह से जब हम इसे तोड़ रहे हैं टूट नहीं रहा है और खींचा जा रहा है। तो इसे पाँच से सात मिनट और हम कुक करेंगे। उसके बाद अब हम इसे फिर से चेक करेंगे।
गैस की फ्लेम जो है उसे बिल्कुल मीडियम रखेंगे, बिल्कुल लो रखेंगे। देखिए गुड़ का कलर भी हल्का सा चेंज हो चुका है अब। ये देखिए अब हम इसे तोड़ के देखते हैं। ये देखिए अभी एकदम से परफेक्ट टूट रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे मूंगफली। जब हम गुड़ को तोड़ेंगे तो उसमें जिस तरह से छोटे छोटे पत्थर होते हैं, जिस तरह से स्टोन होते हैं, जैसे उस तरह से गुड़ बिल्कुल हार्ड हो जाना चाहिए और एकदम से कड़क आवाज़ में वो टूटना चाहिए। तो उसके बाद ही हम इसमें डालेंगे मूंगफली। मूंगफली डालने के बाद इसे हम हल्का सा मिला लेंगे और लेंगे एक प्लेट जिसे मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है पहले घी से। अब इसमें हम ये जो बैटर है ये डाल देंगे पूरा। गच्चक का जो बैटर है बहुत ही जल्दी एकदम से स्टिफ हो जाता है, मीन्स एकदम से वो बहुत ज़्यादा कड़क हो जाता है। तो एकदम से हम इसे, जैसे हम इसे प्लेट में निकालेंगे जल्दी से हम इसे फैला लेंगे। मैं इस तरह से स्पैचुला से फैला रही हूँ। आप एक एक बार इसे स्पैचुला से अच्छे से फैलाने के बाद इसके ऊपर बेलन जो होता है जिससे हम रोटी बनाते हैं उसे भी ग्रीस करके इस पर चला सकते हैं, जिससे ये जो है बिल्कुल एक ही मतलब कहीं से मोटी या पतली नहीं रहेगी, बिल्कुल सेम साइज़ में ये आ जाएगी। तो देखिए अब गुड़ जो है वो हल्का सा सेटल हो चुका है, मीन्स हल्का सा जो है वो ठंडा भी हो चुका है, बिल्कुल हल्का सा। तो अब हम इसे काट लेंगे। गुड़ को इस समय पे ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, अदरवाइज़ जो है ये चिक्की कटेगी नहीं, ये एकदम से हार्ड हो जाता है। तो इसे साथ साथ ही इस तरह से हम पीसेस बना के रख लेंगे। मैं इसे चौरस आकार में काट रही हूँ, आप इसे किसी भी आकार में काट कट कर सकते हैं, काट सकते हैं। तो देखिए हमारी चिक्की जो है वो बन के तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो please like, share and subscribe my channel. तो अब हम इसे हल्का सा नीचे से गर्म करेंगे प्लेट को और इस तरह से सभी गच्चक जो है वो निकाल के रख लेंगे। तो देखिए गच्चक बिल्कुल आसानी से बन के तैयार हो चुकी है। आप भी इस मकर संक्रांति में एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें और अपने अनुभव जो हैं वो मेरे साथ कमेंट में शेयर करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो please like, share and subscribe my channel.